इस देश में इस देश को आजाद करवाने के लिए जिन लोगों ने फासी के फन्रों को चुमा था उनके सम्ने थे कि देश आजाद होगा देश के अंदर अमचैन होगा भाइचारे की जिन्दगी जियेंगे कोई व्यक्ति भूग से नहीं मरेगा सब कोशिक सवस्वास से रोजगार मिलेगा लेकिन आज आज दुरुभा के हैं हमारे इस देश का कि पिछले दस सालों से इस देश के अंदर बहुत आफ्टे राज कर रही हैं जो हमें अपस में लड़वाने का काम कर रही हैं आपने देखा होगा दो हज़र चोदा के अंदर जब देश के अंदर कॉंग्रेस की सरकार थी उससे पहले और चोदा में हमारे देश के जो पंधान मंद्री है नरेतर बोदी जी बड़ी बड़ी सक्रीनों पे टीवी पे आते थे और मन की बात बोलते थे बोलते थे बैना और भायो बहुत हो गई महगाई की मार अबनाओ मोदी सरकार वो बोलते थे कि हम देश के अंदर फ्रश्टाचार खतम करेंगे काड़ा धर्वी देशों से लेके आएंगे वो बोलते थे कि ये नोजमान जो है देश के अंदर हम हर साल को क्रोड़ लोगों को रोजडा देंगे वो बोलते थे कि बहुत हो गए महिलाओं पर अत्याचार अब लाओ मोदी सरकार अब साथियों तस साल में हमने मोदी सरकार तो ले आए थे लेकिन उन तस सालों में जो उन्होंने वाइदे किये थे उन वाइदों की तरफ भी धान दीजिए क्या वो वाइदे पूरे हुए है 2014 में अगर सिलेंडर का रेट 400 रुपए था तो आज हमें 1100 रुपए दे के भुगतना पड़ रहा है रोजगार की बात करने वाड़े ये नोल्स आज हमारे नोल्स वान रोजगार के लिए भटक रहे है ग्रुप D की नोकरी के लिए M.A.M.P.S.D करे हुए बच्चे जो है लाइनों में लगे हुए है सस्ता रोजगार जो है ये देडे का काम करने लग रहे है ये महिलाओं की सुरक्षा की बात करने वाड़े आपने देखा होगा की पुरे देश के अंदर महिलाएं जो अंतराष्टियस्तर की जो खिलाणिया थी जब वो देश के अंदर जो प्रिजभूशन शरण है जो भागे जन्ता पार्टी का जो है सांसत है उन्होंने महिलाओं लड़कियों के साथ जो मुत्विडन करने की कोशिश करी हर्याना के अंदर खेल मंत्री संदीब सिंग जो मंत्री मंडल के अंदर है और हर्याना की सरकार के अंदर पूरा मुख्य मंत्री खटर जी जब हम महिलाओं की आवाज उठाते थे तो वो ठपकी मार्केट टेबल पे बोलते थे कि हम इस मंत्री संदीप सिंग को नहीं हटाएंगे और आपने बात करने वारे कि अभी आपने बिलकिश पानों का केस देखा होगा कि गुजराज के अंदर उस बिलकिश पानों के साथ जिस तरह से 19 लोगों ने सामुहित बनात कर किया उनके परिवार के चार लोगों की हत्या हुई ये 6 महिने के बच्चे को पत्थ से 5 विट के मात दिया गया था तो कोट ने उनको उमर कैट की सजा दी थी इसी देश की मोधी सरकार ने जो महिलाओं की सुरक्षा की बात करने वारे है इन्होंने 15 अगस के दिन उन ब्लाद काईयों को उन गुंडों को जेट से रिहा कर दिया उनकी सजा माफ कर दी हम ये पूछना चाहते हैं कि आप कोट से बेटी बचाओ बेटी बढ़ाओ की बात करते हैं आप कोट से रोजगार की बात करते हैं आप कोट से महगाई की बात करते हैं इसलिए साथियों ये सवाल है हमारे सामने मैं आप से ये अपील करती हूँ कि अबिलिया गटबंदन की और से हमारे राजबबबत जी को जो पत्याक्षी के रूम में यहाँ पे खुरगावा के अंदर भेजा गया है हम खुरगावा की जन्ता अपना एक-एक इम्ती वोट एक-एक वोट हाथ पर लगा करके राजबबर को विज़ाई बढा करके सालसाद के अंदर भेजेंगे और यह जो चेहरे हैं इनको भी बेनकाब करेंगे यह जो लूट छूट और फूट की राजबिती है उसको हम बेकनाप कर बेनकाब करेंगे इसलिए मैं सभी से दोवारा से यह पीज़ रणा चाहती हूँ कि अब जहां भी हैं जहां भी आज बड़ो अस्री सहतारी में हम सब जगाये बोलते हैं कि अब की बाद इंडिया गटकुतर सरकार होगी बीजेपी बगाओ जेट बचाओ बीजेपी बगाओ सबीदाद बचाओ यह नारा दे के हम जटा के बीच में जाएंगे साथियो और पार्टियों की फोर्ट हम प्रिचे की तरफ धके लेंगे और एक देश के अंदर लोग तंदना रास होगा यह रास आप लोग कायब करेंगे अपने इस हाथ के अगुटे के निशान से इसलिए आप सब लोग प्रबारा से मैं फिर से अपील करती हूँ क्यूंकि हम पे बार बहुत हुए हैं हमें राशन कार से वर्चित कर दिया हमे अरे तो 35 कि लो मिलता था आप ने तो खटा के 5 किलो कर दिया है यह हमें 20 साधसे पहले से पीजना आ रहा था आपने कूंसा अलग से रचन दे दिया बिल्कि आपने दो हर्यणा के लिका लोगों का राशन जो है 35 से पांच हो गया है चीनी 2 से 1 हो गई है जाग चावल गायब कर दिये हैं तो हमारा हग कहा है यह हम अपना हक बांग रहे हैं अपने हक लिए हम आवाज उठाएंगे और इंडिया गटकंदर को चिता करके अपने अधिकारों को हम फासिल करेंगे एक ही सरकार है जो देश के अंदर राजिव गादी के लेतरतों में कॉंग्रेस पार्टी के लेतरतों में इंडिया गटकंदर जो हुआ है वही एक देश को सही दिशा और दशा दे सकता है मैं उमीद करती हूँ कि मेरे अर्जुन नगर में सभी भाईब है पुरे गुदावा के पासी अपनी बार पिछले साथ सथ को यहां से उद्गाओ